Priyanka Gandhi ने भी इस मामले पर ट्वीट किया है। आइए आपको दिखाते हैं कि ट्वीट के जरिए उन्होंने क्या कहा। उन्होंने लिखा है कि इस केस में चल रही सीबीआई जांच कहां तक पहुंची, आरोपी विधायक अभी तक बीजेपी में क्यों है, पीड़िता और गवाहों की सुरक-, की सुरक्षा में ढिलाई क्यों है, इन सवालों के जवाब बिना क्या भाजपा सरकार से न्याय कोई उम्मीद की जा सकती है। तो Priyanka Gandhi ने ये लिखा है कि यह हादसा चौंकाने वाला है और पीड़ित और गवाहों की सुरक्षा में आखिरकार ढील क्यों दी जाती है, क्योंकि सुरक्षा मुहैया कराई गई थी कोर्ट के दखल के बाद, बावजूद उसके सुरक्षा वहां पर नहीं थी, कोई गनर उनके साथ मौजूद नहीं था। केस में सीबीआई की जांच कहां तक पहुंची है, Priyanka Gandhi ने सवाल किया। साथ ही उन्होंने ये भी लिखा कि क्या बीजेपी से न्याय की उम्मीद की जा सकती है। वाकई ये सवाल कि क्या बीजेपी से न्याय की उम्मीद की जा सकती है, क्योंकि जिस हिसाब से ये पूरा घटनाक्रम हुआ है, पीड़ित परिवार की अगर बात की जाए, पीड़ित लड़की की अगर बात की जाए, एक लड़की जो कि नौकरी के लिए जाती है उसके साथ रेप किया जाता है, आरोप लगते हैं कुलदीप सेंगर पर जो कि विधायक हैं, बीजेपी में जेल में बंद है। हालांकि पहले कई पार्टियों से होकर वो बीजेपी में आए थे, बसपा की बात कर ली जाए, सपा की बात कर ली जाए और उसके बाद बीजेपी, फिर उसके बाद जब जेल में वो बंद हो जाते हैं तो भी पीड़ित परिवार ये शिकायत करता है कि लगातार धमकियां दी जा रही है उनके परिवार वालों को। पिता की मौत पुलिस कस्टडी के अंदर हो जाती है, ये भी एक बड़ा सवाल है। और इसके साथ ही आपको बता दें, वो मुख्य गवाह थे सीबीआई जांच में जिनकी मौत हो गई और इसके बाद जितने भी इस कार में लोग सवार थे वो सभी सीबीआई के मुख्य गवाह थे। अब उनमें से सिर्फ लड़की और वकील बचे हैं। अब देखना ये होगा कि क्या इन्हें सुरक्षा मुहैया कराई जाती है या फिर इनके साथ भी कुछ ऐसी अनहोनी करने की साजिश आगे भी रची जाती है।